बिवाहीता मम्ता ने ससुराल की पड़ताना से तंग आकर जहर खा लिया है नाजुक हालत में मम्ता को मौहाल ले जाया गया लेकिन डॉक्टरों ने उसे मृत घोशित कर दिया पुलिस ने सबका पोस्टमाटम करवा कर परिजनों को सौंप दिया है कसौली थाना में मृतिवला के मृतिका के भाई चंदर ने पुलिस को बताया कि उसकी बहन की शादी साथ मेई 2017 को सुरेंदर निवासी डकराना तहसील कसौली की साथ हुई थी शादी के कुछ समय बाद ही ससौराल बाले उसकी बहन के साथ देहस कम लाने को लेकर जगड़ा वो मार पीट करने लगे 31 दिसंबर 2017 को उसका जीजा उसकी बहन को बापिस ले गया और विस्वास्त लाया कि भविश्य में लड़ाई जगड़ा नहीं होगा कुछ दिन तक सब कुछ ठेक ठाक चलता रहा दो दिन पहले ही ममता ने फोन करके बताया कि ससौराल बालों ने उसे दोबारा तंग करना शुरू कर दिया और वो माई के आना चाहती है लेकिन दस फ़वरी को गाम के चाचा ने उसे आफिस में फोन कर बताया कि मम्ता ने जहर खा लिया है पुलिस ने मृतिका के पती के खिलाब मामला दर्जकर चान विन शुरू कर दी है वहीं अतरिक्त पुलिस अधिक्षक डॉक्टर शिफ कुमान शर्मा ने कहा कि इस घटना में पुलिस ने कड़ संग्यान लिया है और इस मामले में मृतिका के पती समेत घर के चार सदस्यों को गिरफतार किया गया है उनके खिलाब मामला दर्जकर अगामी कारवाही अमल में लाई जा रही है जो केस कसौले में हुआ है दस तारीक को चार वज़े के करीब हमारे पास सूचना प्रापत होई थाने में मेक्स हॉस्पिटल चंडीगड से कि किसी लेडी को ब्राउट डेड हॉस्पिटल में लाया गया है इस पे तुरंत पुलिस जो है स्पॉर्ट पे गई और वहाँ पे जाके जो है जब तैकिकात की गई तो इसमें मिस्टर चंदन है एक बद्दी के रहने वाले हैं का स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया गया जिनके अनुसार जो डिजीज्ट है वो उसकी सिस्टर थी और इसकी शादी जो है कसॉली के एक गाउं में होई थी गाउं का नाम हाड बहता है लड़की को जो इसके ससुराल वाले हैं इसमें उसका पती सास ससूर वो उसकी सिस्टर जो है लगातार तंग करते थे और इस तंगी से दुखी होके इसने जो है सुसाइड कर लिया है ये प्राइमाफेसी वर्जन हमारे पास आया था इसके बेस पे पुलीस ने 306, 498A और 30 फोट IPC के तहद केस दर्ज करके तपती शुरू की और इसमें अभी तक चार लोगों को गिर्फतार किया जा चुका है और लड़की का पोस्ट मॉटम करवा के उसको आगे पेरेंट्स के हैंड ओवर कर दिया है इसको दहेज के लिए जो है जो से सुराल वाले थे वो तंग करते थे और मेंटली टॉर्चर करते थे इस बज़ा से उसने ये स्टेप उठाया है बाकी इसमें इन्वेस्टिकिशन जा रही है जैसे भी अकॉर्डिंगली फेक्ट्स आएंगे इसके अनुसार करवाई की जाएगे